Hello friends, welcome back to Creative Maa Fashion boutique. मैं muktajain. हमारा boutique Haldwani Uttarakhand में है। हमारे यहाँ साड़ियों से ड्रेसेस तैयार की जाती हैं और हर तरह के कस्टमाइज काम किए जाते हैं। आज हमारे पास जो पीस आया है ये रिक्रिएट होने आया है। ये एक तरह का सूट है। उन्होंने, मेरी क्लाइंट ने ये सूट किसी बुटीक से ही तैयार करवाया था, बट उन्हें ये डिज़ाइन बिल्कुल पसंद नहीं आया। इसमें सारा हैंड वर्क है। ये इनर है और इसके ऊपर अनार अनारकली कुर्ती है। इसके ऊपर ये अनारकली कुर्ती है नेट की, जिस इसमें जो सारा वर्क है ये ये सारा वर्क आरी का वर्क है, दबके वाला वर्क है। बट ये डिजाइन उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं आया। इसमें मैरून कलर का ही दुपट्टा है जिसपे ब्लू कलर का बॉर्डर लगा हुआ है। हम इसे नया लुक देने की कोशिश करेंगे। हमने इसमें इस कलर की जॉर्जेट डाई कराई है।
चोली की मैचिंग की जॉर्जेट हमने डाई कराई है तीन मीटर, और इस जो कुर्ती थी उससे हमने सारे पैचेस निकाल लिए हैं। इसके सारे पैचेस हम न्यू कुर्ती में यूज़ करेंगे। और ये हमने मैचिंग की एक लेस ली है जिसे हम बॉटम में लगाने वाले हैं।
फ्रेंड्स, पुरानी ड्रेस से हमें mother daughter combo तैयार करना है। पहले मैं आपको मदर की ड्रेस दिखाती हूँ, हमने किस तरह से बनाई है। जॉर्जेट के फैब्रिक से हमने नीचे अम्ब्रेला घेर दिया है। घेर में हमने लेस भी लगाई है और पैचेस भी लगाए हैं। हमारे पास दस पैच थे तो पांच हमने पैच आगे लगाए हैं, पांच पैच हमने पीछे लगाए हैं। दस पैच अगर हम आगे लगाते तो वेट काफ़ी आगे ही जाता है, इसलिए हमने ऑल ओवर पैचेस दिए हैं। लेस भी हमने ऑल ओवर दी है। पैचेस निकाल के हमने अगरबत्ती से पहले जलाए थे, उन्हें एक पैच की तरह तैयार किया, फिर हमने इसमें लगाए हैं। स्लीव्स में भी हमने दो पैच दिए हैं। स्लीव्स हमने जॉर्जेट की दी है, प्लेन स्लीव्स है, नीचे फ्रिल दी हुई है फोल्ड करके, और ऊपर की साइड हमने पैच दिया है स्लीव्स में। इसका बैक साइड सिंपल है क्योंकि चोली भी प्लेन थी विदाउट एम्ब्रॉयडरी। पैचेस हमने नीचे सब में दिए हैं। ये आप अम्ब्रेला का घेर देख सकते हो कितना अच्छा आ रहा है, बिल्कुल इक्वल घेर है। अगर आपके अम्ब्रेला में इक्वल घेर ना आ रहा हो, आगे से नीचे झुकता हो, तो आप हमेशा जो फ्रंट की साइड है वो एक या दो इंच ऊंचा काटें, जिससे कि जब आप उसे तैयार करेंगे तो वो इक्वल घेर दिखाई देगा, कहीं से ऊंचा कहीं से नीचा नहीं दिखाई देगा।
इनकी जो पुरानी अनारकली कुर्ती थी उसमें पूरी एम्ब्रॉयडरी हैंड वर्क में थी और काफ़ी एक्सपेंसिव थी, इसलिए हमने उस पूरी कढ़ाई का यूज़ किया है। ये मैरून दुपट्टा है उनके पास जिसपे कि ब्लू कलर का वेलवेट का बॉर्डर लगा हुआ है और गोल्डन कलर की दबके की कढ़ाई है, छोटी छोटी सी बूटीज हैं। पजामी भी उनकी मैरून कलर की है। अब हम आपको उनकी डॉटर की ड्रेस दिखाते हैं जो हमने तैयार की है। अनारकली कुर्ती के अंदर जो इनर था उससे हमने उनकी डॉटर की ड्रेस तैयार की है। इनर को हमने ए लाइन कुर्ती में दिया है और जो उनका अनारकली का पार्ट था उसे हमने ऊपर की साइड दिया है, फ्रंट पार्ट में दिया है। ये दबके की जो एम्ब्रॉयडरी आप देख रहे हो नेक में, वो उनके नेक कुर्ती में थी। ये जो हमने बेल्ट दी है, बेल्ट जो उनका कॉलर वाला जो नेक था उसमें से निकाल के हमने ये यहाँ पे फिनिशिंग के साथ दी है। ब्लू कलर का बॉर्डर वेलवेट का अनारकली कुर्ती के नीचे की साइड था वही दिया है। स्लीव्स हमने फुल रखी हैं। बैक में हमने जिप दी है और ऊपर हमने एक हुक दिया है जिससे कि खुले ना बार बार। ये ड्रेस इस तरह में तैयार हुई है। हमारे पास थोड़ा सा फैब्रिक बचा था, उससे हमने एक छोटा सा दुपट्टा दिया है। वेलवेट का इतना ही पीस था, इसे हमने नीचे लगाते हुए दुपट्टे की लेंथ बढ़ाने के लिए काम में लिया है। इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ मैं अभी आपको। बहुत ही प्यारी ड्रेस बन के आई है। इस ड्रेस में हमने पूरी कोशिश की है उनका जितना एम्ब्रॉयडर्ड पार्ट था वो हम पूरा का पूरा ले लें। हमने उनका ज़रा सा भी कोई भी एम्ब्रॉयडरी का पार्ट वेस्ट नहीं किया है। इस तरह से हमने उनकी एक अनारकली में से हमने दो ड्रेसेस तैयार कर दी हैं mother daughter combo पे। ये थ्री ईयर बेबी गर्ल की ड्रेस है। नीचे से हमने ज़्यादा फोल्ड किया है कि अगले साल भी उसकी आ जाएगी। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो करें। अगर आप हमसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पेज पे आपको कांटेक्ट डिटेल मिल जाएगी, वहां से आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। मिलते हैं नई वीडियो में नई ड्रेस के साथ। Thank you.